तो गाईज ये लड़की अपने खाने को कच्रे में फेक रही होती है इस लड़की को अपने घर का खाना बिल्कुल पसंद नहीं होता है इसका बॉस ये सब देख रहा होता है अगले दिन ये लड़की अपने बॉस तक खाना ओरर किया हुआ लेकर आती है फिर बॉस को खाते हुए देखके लड़की के मुँ में पानी आ जाता है वेट ये खाना तुम कच्रे में मत फेको मुझे देदो मैं खालूंगा लेले खाला इट्स ओके आई विल मैनेज तुम बर्गर कर लड़की चली जाती है अकेले अकेले ग्रील सैंड़िच ऐसा थोड़ी नहीं चुलता है हरे अकेले-aken तुम कहो तो मेरी ग्रिल सेंड्विश तुम खालो और तुमारा टिफिन मुझे देतो खाने के लिए के खाने की बात ही कुछ और है उसमें मा के हाद का प्यार होता है इसलिये बाहर के खाने की बड़ाबरी कभी घर के खाने के साथ नहीं हो सकती मैंने जब तुम्हें कच्रे में इस खाने को डालते हुए देखा तो मुझे बहुत दुख हुआ था तुम बहुत किस्मत वाली हो कि तुम्हारे पास मा है इसलिए इस तरह से अन्न का अपमान मत किया करो लड़की को अपनी कल्थी का ऐसा सो जाता है